दोस्तों, आप लोग जब भी formula अप्लाई करते हो हमेशा मल्टीपल सेल्स पे अप्लाई करते हो, मल्टीपल रोज पे अप्लाई करते हो। क्या आप लोगों ने कभी ट्राई किया हम एक ही सेल पे बहुत सारे फॉर्मूले लगा सकते हैं? कैसे? आज मैं आपको वही सिखाने जा रहा हूं। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं मुकेश जी, जिन्होंने मेरे से ये क्वेश्चन किया, तो उनके लिए और आप सभी के लिए मैं ये वीडियो दिखाने जा रहा हूं कि हम एक Single Cell पे formula कैसे अप्लाई करते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं और ये सीख लेते हैं। दोस्तों हम आ गए अपने कंप्यूटर स्क्रीन में। अब ये देखिए मेरे पास थोड़े से नेम्स हैं, यहाँ पे नेम्स हैं, यहाँ पे ईयर है, यहाँ पे सेल्स है। अब अगर मैं formula लगाता हूँ तो ये देखिए मैंने दो अलग-अलग सेल पे लगाया हुआ है formula, बट क्या हम कभी Single Cell पे formula लगा सकते हैं? बिल्कुल ऐसे। तो यही हम आज सीखने जा रहे हैं। तो चलिए सीख लेते हैं। अपनी शीट में आते हैं, रॉ फाइल में थोड़ा सा जूम कर लेता हूं ताकि आप लोगों को अच्छी तरह दिखाई दे। ओके, मैंने जूम कर लिया है। अब ये देखिए मैंने एक सेल पे मैंने सम का formula लगाया है, सेकंड सेल पे मैंने एवरेज का formula लगाया है, मगर ये दोनों फॉर्मूले मुझे एक Single Cell के अंदर चाहिए। ओके, ये हम बिल्कुल कर देंगे। इससे पहले हम देख लेते हैं कैरेक्टर किस काम आते हैं। हमारे पास कैरेक्टर्स भी होते हैं, वो क्या होते हैं? मैं कैरेक्टर्स होते हैं 255। मैं पहले नंबरिंग कर देता हूँ, 1 2 3। अब मैं इनको कर देता हूँ ड्रैग। मैं 255 तक नीचे ड्रैग कर देता हूँ। मैं 262 तक कर दिया। अब मैं इनके आगे लिखता हूँ कैरेक्टर। ये बिल्कुल आपको पता लगेगा किस काम आता है, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। मैंने यहाँ पे कर दिया और इसी को मैंने नीचे तक ड्रैग कर दिया। सबसे लास्ट में गया, 255 तक हमारे कैरेक्टर्स होते हैं, नीचे वाली वैल्यू डिलीट कर दी और मैं आ गया ऊपर। ओके, तो अब मुझे ये दोनों फॉर्मूले एक सेल पे लगाने हैं। तो मुझे सबसे पहले क्या करना है, जब भी हम कोई भी formula लगाना हो, ये हम एक सेंटेंस में बनाएंगे। हम सेंटेंस कैसे बनाते हैं? हमेशा एंड के साइन से। एंड के साइन से हम formula भी लगा सकते हैं, सेंटेंस भी बना सकते हैं और सेंटेंस के अंदर formula भी लगा सकते हैं। कैसे? सबसे पहले हमने लगाया इक्वल्स टू। अब मुझे दिखाना है ये सम है, तो मैंने क्या किया, मैंने दे दिया एंड और कोट्स के अंदर मैंने लिख दिया सम। ये लिखा है, मैंने formula नहीं लगाया, ये मैं सम की डेफिनेशन दे रहा हूं। मैंने लिख दिया sum and equals to, space देके इक्वल्स टू, उसके बाद फिर से स्पेस और डबल कोट्स। तो ये लगा दिया। अगर कोई भी वैल्यू आएगी तो उसके आगे सम एंड इक्वल्स टू लिखा आ जाएगा। ठीक है जी, ये मैं समझ गया। अब मुझे एक formula लगाना है, सम का formula, तो वो मैं कैसे लगाऊंगा? मैं फिर से इसके आगे दे दूंगा एंड। अब एंड देने के बाद मैं कोई भी formula भी लगा सकता हूं। जैसे अब मैंने लगाया इक्वल्स टू सम। अब मुझे सम किसका चाहिए? मुझे सम चाहिए मेरी सेल्स का। तो मैंने सिर्फ और सिर्फ सेल्स को सिलेक्ट कर लिया और अब मैं अभी के लिए मैं आपको सिर्फ एंटर मार के दिखाता हूँ वैल्यू कैसी आएगी। मैंने ब्रैकेट क्लोज किया, मैंने एंटर मार दिया, तो ये देखिए इसने मुझे सम दे दिया। सबसे पहले हमने क्या लिखा था, मैं हम फिर से समझ लेते हैं। मैंने पहले लिखा था सम एंड इक्वल्स टू और एक स्पेस, तो बिल्कुल यहाँ पे देखिए sum and equals to and एक स्पेस आया, उसके बाद सम की वैल्यू आ गई है क्योंकि हमने formula लगा दिया।
अब हम इसी के साथ डबल कोट्स देना चाहते हैं, उसके अंदर एक कॉमा देना चाहते हैं और एवरेज का फॉर्मूला भी लगाना चाहते हैं। तो वो हम कैसे करेंगे? मैं फिर से इसे F2 प्रेस करता हूं। अब यहां पे मेरा फॉर्मूला खत्म हुआ है। फॉर्मूला खत्म होने के बाद हमें एक देना है कॉमा। तो कॉमा देने के लिए अगर आप कोई भी टेक्स्ट दे रहे हैं, कोई भी टेक्स्ट देने के लिए आपको हमेशा एंड से शुरू करना है। तो मैंने एंड लगा दिया, डबल कोट्स लगा दिया, डबल कोट्स के अंदर एक कॉमा लगा दिया, डबल कोट्स एक कॉमा से पहले मैंने एक स्पेस दे दिया और उसके बाद फिर से डबल कोट्स लगा दिया। अब मैंने दे दिया एंड। ये हो गया। अब मैं दे रहा हूं एक एवरेज का फॉर्मूला, मगर एवरेज के फॉर्मूले के आगे मुझे एवरेज लिखा भी आना चाहिए। तो वो हम कैसे करेंगे? जैसे हमने सम के लिए किया था, मैंने एंड लगाया, मैंने डबल कोट्स ओपन किए, मैंने लिख दिया A V E R A G E, मैंने स्पेस दे दिया, मैंने इक्वल्स टू का साइन दे दिया, मैंने फिर से एक स्पेस दे दिया, मैंने डबल कोट्स क्लोज कर दिए। अब मुझे एवरेज का फॉर्मूला लगाना है तो मैं कैसे लगाऊंगा? मैं फिर से एक एंड दूंगा, मैंने एक और एंड दे दिया और मैंने लिख दिया एवरेज, मैंने एवरेज सिलेक्ट कर लिया। अब मैं फिर से इसको पूरे को सिलेक्ट कर लेता हूं, ब्रैकेट क्लोज कर देता हूं और एंटर। तो ये देखिए, इसने सम और एवरेज हमें कुछ इस तरीके से दे दिया। अब मैं कैरेक्टर्स मैंने क्यों डाले आपके सामने? क्योंकि अगर मुझे इसको नीचे वाले सेल में लाना है तो वो मैं कैसे करूंगा? तो उसके लिए मैं एवरेज के आगे जहां पे मेरा एंड खत्म हो रहा है, मैं इसके आगे एंड के आगे एक कैरेक्टर का फॉर्मूला दे दूंगा, C H A R, character open करके मैं देता हूं कैरेक्टर कौन सा, कैरेक्टर 10। कैरेक्टर 10 हमारे यहाँ क्या था, ये ब्लैंक है मगर ये नीचे को पुश कर देता है, आपके कोई भी अल्फाबेट्स को नीचे पुश कर देता है। और फिर से मैंने एक एंड लगा दिया और मैंने कर दिया एंटर। तो ये देखिए, ये सम यहाँ पे आ चुका है, एवरेज नीचे आ गया। इससे पहले हमारा एवरेज ऊपर आ रहा था। अगर अब आप ये कॉमा हटाना चाहें, क्योंकि अब मैंने सम और एवरेज को ऊपर नीचे शो कर दिया है, अगर आपको ये कॉमा हटाना है तो आप फिर से F2 प्रेस कर दीजिए। हमारा कॉमा यहाँ था, मैं इसको पूरे को डिलीट कर देता हूँ और कर देता हूँ एंटर। तो ये देखिए दोस्तों, हमने एक ही सेल पे दो दो फॉर्मूले लगा लिए। और आप दो ही नहीं दोस्तों, आप इसमें जितने मर्जी चाहे फॉर्मूला लगा सकते हैं। बस आपको एंड का यूज़ करना है, डबल कोट्स का यूज़ करना है और बिल्कुल फोकस में रहना है कहाँ पे आपने एंड लगाना है, कहाँ पे आपने डबल कोट्स लगाना है। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, जरूर बनता है, और अपने कमेंट जरूर देना कि ये फॉर्मूला एक सेल के अंदर दो दो फॉर्मूले लगाए या आपको समझ आए या नहीं आए। और अगर आपको ये शीट डाउनलोड और प्रैक्टिस के लिए चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से जाइए डाउनलोड करिए और प्रैक्टिस करिए और अपनी लर्निंग बढ़ाइए। तो वेट किस बात का, सब्सक्राइब करिए, कमेंट्स दीजिए और अपनी लर्निंग बढ़ाइए। चलिए दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।